Hello friends and welcome to exam tips. आज का question of the day CGL 23 का पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। चलिए सॉल्व करते हैं। आप वीडियो पॉज करके इसको सॉल्व करने का प्रयास कर सकते हैं। हमारे पास क्वेश्चन है x square minus one upon x square की वैल्यू हमें फोर रूट सिक्स दी हुई है, x is greater than one, तो हमें वैल्यू बतानी है x cube minus one upon x cube की। अगर आपने थोड़ा भी पढ़ रखा है तो आपको पता होगा कि अगर हम x cube minus one upon x cube की वैल्यू निकालनी है तो हमें इसके लिए x minus one upon x चाहिए, ठीक है। तो x minus one upon x निकल आएगा तो इससे हम आसानी से ये निकाल सकते हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं इसको। हम क्या करते हैं, इसको दोनों पक्षों का स्क्वायर कर लेते हैं। तो ये स्क्वायर जब करेंगे तो क्या हो जाएगा, x की पावर फोर और प्लस वन अपान एक्स की पावर फोर, और यहाँ पे कितना हो जाएगा two minus two a b यानी कि टू, क्योंकि ए और बी कट जाएंगे, बराबर इसका स्क्वायर करेंगे चार चौको सोलह छक्का छियानवे। अब क्या करते हैं, अब इसमें दोनों पक्षों में चार जोड़ देते हैं, ठीक है। तो जब चार जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा x की power four plus one upon x की पावर फोर, यहाँ पे बचेगा प्लस टू और यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड। और आगे चलते हैं, इसको लिख सकते हैं क्या, x square plus one upon x का whole square, x square plus one upon x square का होल स्क्वायर बराबर कितना, टेन का स्क्वायर। यहाँ से स्क्वायर कट गया। अब हमारा क्या बचा, x square plus one upon x square बराबर दस। अब हमें माइनस चाहिए, x minus one upon x चाहिए, तो यहाँ पे हम क्या कर लेते हैं, माइनस दो कर लेंगे, तो दोनों पक्षों में माइनस दो कर लेंगे, तो यहाँ पे बचे बनेगा क्या formula, x minus one upon x का होल स्क्वायर बराबर एट। तो यहाँ से हमें क्या मिल गया, यहाँ से हमें x minus one upon x की वैल्यू क्या मिल गई। अब एट का अंडर अंडर रूट एट लिखेंगे तो उसको लिख सकते हैं टू रूट टू। ये चीज़ आप समझ गए होंगे। अब हम एक कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं कि अगर हमें कोई ऐसा दिया हुआ है a minus one upon a बराबर, अब अगर हमें यक्स दिया हुआ है और हमसे कोई a cube minus one upon a cube की वैल्यू पूछ रहा है, तो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट होता है कि इसका यक्स क्यूब प्लस इसका तीन गुना यानी कि थ्री एक्स, यहाँ पे क्योंकि माइनस है, अगर ये प्लस होता तो यहाँ पे माइनस होता, बस ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसी तरीके हमें x minus one upon x की वैल्यू मिल गई, और तो x cube minus one upon x cube की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसका क्यूब यानी कि दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह रूट टू और प्लस में कितना थ्री एक्स यानी कि सिक्स रूट टू, सोलह root two plus six root two कितना हो जाएगा, सोलह छः बाईस रूट टू। तो हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा। उम्मीद है क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।